राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है जवाब। बहू बाबूजी के लिए जरा एक कप चाय बना दो। माँ जी, सुबह से दो चाय हो गई, अब हम खाना बनाने की तैयारी कर रहे हैं, चाय वाय तो नहीं बनेगी, कहकर दोनों बहुएं रंजना सुमन काम में लग गई। दोपहर के खाने का वक्त हो गया है। सुरेश जी बोले, गीता जी भूख लगी है, खाना लगा दो। जी अभी लगाती हूँ, बोल रसोई में पहुंचकर पतीले और रोटी का डब्बा खोलकर देखा तो कुल मिलाकर एक ही व्यक्ति का खाना पड़ा था। उन्होंने तुरंत थाली में लगा सुरेश जी को परोस दिया। एक पापड़ मिलेगा? जी अभी लाई, बोल कर देखा डिब्बे में पापड़ नहीं थे। बुझे मन से वापस आ गई। जी शायद लग रहा है पापड़ खत्म हो गए, अभी मंगवा लूंगी, शाम को खा लेना, बोल चुप हो गई। अरे देख रहा हूँ आजकल अचार पापड़ सलाद नमकीन खाने में कोई न कोई कमी रहती है, आखिर हो क्या गया है? बहुओं से कहो कि रसोई की व्यवस्था सही रखा करे। जी आप सही कह रहे हैं, पर बेचारी घर और बच्चों में व्यस्त रहती है, भूल जाती होगी, मैं देख लिया करूंगी। अरे आप भी भुलक्कड़ है, अब देखिए मेरे लिए मीठा नहीं लाई। सुन दौड़ कर रसोई में पहुंची, मीठा तो कुछ था नहीं, एक गुड़ का टुकड़ा उठा लाई, ये लीजिए। अरे गुड़ कौन खाता है, कल गुलाब जामुन आए थे, जरा कटोरी में दो लेकर आओ। जी मैंने अभी देखा कटोरे में सिर्फ चाशनी पड़ी है, हो सकता है बच्चे खा गए होंगे। आप अभी गुड़ से काम चला लीजिए, शाम को बेटे कुछ न कुछ ले आएंगे, तब खा लीजिएगा। वाह गीता जी, अगर कोई परेशानी हो तो हमें बताइए। अरे बेटे कमाते हैं, मेरी पेंशन का सारा पैसा तो हम घर में ही दे देते हैं, फिर इतनी कमी क्यों होने लगी? अजी आप कुछ ज्यादा ही सोचते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, आगे से मैं ध्यान रखूंगी। चलिए अब आराम कीजिए, शाम को सैर पर भी तो जाना है। ठीक है, जैसी तुम्हारी आज्ञा, तुम भी खाना खाकर आ जाओ। जी आती हूँ, लेकिन खाना तो था ही नहीं। एक रोटी सुरेश जी की थाली में बची हुई सब्जी के साथ खाना खा पीकर अपने कमरे में आकर लेट गई। अब अतीत की यादों में खो गई। अपने बेटा बहू को प्यार अपनापन देकर आखिर ऐसा कौन सा पाप कर दिया हमने, जो आज इस तरह घर में दो रोटी खाने को तरस रहे हैं। पूरी उम्र जिनके लिए अभावों में घिस घिस कर निकाल दिए, इन्हें कभी कमी न होने दी। आज वही बच्चे हमसे वास्ता नहीं रखना चाहते। ना कभी गलत बोला, ना कभी गलत किया, फिर सजा क्यों? सुरेश बाबू पोस्ट ऑफिस में क्लर्क, गीता जी ने गृहिणी बनकर अपनी गृहस्थी को बहुत अच्छे से संभाला। तनख्वाह सीमित थी, मगर सास ससुर की दवा सेवा, बच्चों को खाने पहनने, शिक्षा में कोई कमी नहीं होने दी। कुछ दिनों बाद लोन लेकर उन्होंने तीन कमरों का मकान बना लिया, ताकि किराए के घर और किराए के मकान की सुविधाओं से फुर्सत मिल सके।
ऐसे ही बच्चों को भी शिक्षा, लोन पर शिक्षा दिला अच्छे पदों पर स्थापित कर दिया। दोनों बेटों की शादी के बाद दोनों बहुओं को उन्होंने बेटी बनाकर रखा। कभी भी किसी प्रकार की कमी नहीं होने दी, कभी भी मायके आने जाने पर रोक टोक नहीं लगाई, बल्कि उनकी सुविधा के लिए पोते पोतियों की देख रेख भी खुद ही करती। गीता जी की राज में दोनों बहुएं घर बच्चों से बेफिक्र होकर देश विदेश खूब घूमी, मगर चीजें सुरेश बाबू के रिटायरमेंट और गीता जी के घुटनों के दर्द बढ़ने के कारण बदलने लगी। घर की व्यवस्था ठीक बनी रहे, कोई भेदभाव ना हो, इसीलिए सुरेश जी ने एक महीने की पेंशन बड़ी बहू को और एक महीने का पेंशन छोटी बहू को देने का तय किया। बहुएं पेंशन मिलने के आसपास के दिनों में तो खाने पीने का ख्याल रखती, मगर जैसे ही पेंशन हाथ में आती वे परवाह करना छोड़ देती। अचार, पापड़, मिठाई, नमकीन सभी चीज के डिब्बे को ताले में बंद कर देती। खाना भी दो की जगह एक व्यक्ति लायक बनाती। बुढ़ापे में भूख ज्यादा ही लगती है, क्या करे। अगर गीता जी सोचे कि अपने हाथ से कुछ बना ले तो रसोई में सारे सामान में ताला लगा देख जाती और पानी पीकर अपने आप को सीमित कर लेती। गलती से अगर सुरेश जी बाजार से कुछ खाने पीने का सामान लाते तो कहती, आपको शर्म करनी चाहिए, ऐसे घर में छुप छुप के खाना बुरी बात है। कल को अगर हमने छुपा दिया तो आप हम पर इल्जाम नहीं लगाना। ये सुन वे चुपचाप रह जाती। गीता जी पहले दिन भर रसोई में एक पांव पर ही खड़ी होकर सारे काम करती थी। दोनों बहुएं आराम फरमाती, मगर अब उनके घुटनों की दर्द की वजह से वे रसोई के कामों में हाथ नहीं बटा पाती, जिस वजह से अब बहुओं को उन पर चिढ़ आने लगी। कहती, सारा काम हम करते हैं, आप बस खाकर हाथ धोकर चली जाती हैं। बुढ़ापे में अपनी चटोरी जबान पर लगाम लगाइए, वरना बीमार हो गई तो आपकी सेवा कौन करेगा। जब तक भगवान का बुलावा नहीं आता इंसान अपनी इच्छा से मर तो सकता नहीं है, मगर अब सारे जीवन घर परिवार को समर्पित करने के बाद लाचारी में अगर दो सुकून की रोटी नसीब ना हो तो ऐसा जीवन किस काम का। इसीलिए उम्र का कोई भी पड़ाव हो, अपने आत्मसम्मान को बनाए रखना है। उसके प्रयास मुझे खुद ही करने होंगे, किसी के भरोसे नहीं रहना चाहिए। सोचते हुए उन्हें कब नींद आ गई पता ही नहीं चला। पाँच बजे सुरेश जी ने उन्हें उठाया और कहा, गीता जी आप मेरे साथ सैर पर चलेंगी? जी जरूर चलूंगी, कहते हुए तैयार हो गई। महीने के आखिरी दिन चल रहे थे, इसीलिए बेटे शाम को कुछ न कुछ मिठाई लाते बहुएं भी दिखाने के लिए सास ससुर के लिए पेट भर खाना देती। दो दिन बाद सुरेश जी ने गीता जी के हाथ में पेंशन लाके रख दी और कहा, घर में दे दो, रसोई अच्छे से चलेगी। जी बिल्कुल सही कहा आपने, अब रसोई बिल्कुल सही चलेगी। आप आराम से बैठिए, मैं चाय लेकर आती हूँ। इससे पहले ही रंजना चाय बिस्किट लेकर हाजिर हो गई, क्योंकि उसे पता था इस बार पेंशन उसे ही मिलने वाली है। बड़ी बहू, आज खाने में गट्टे की सब्जी, बैगन का भरथा, मसाला पराठा बनाओ, बाबूजी को बहुत पसंद है। आप जैसा कहे। मन में तो बहुत बुरा लग रहा था, पर सोच रही थी एक बार बुढ़िया पेंशन दे दे, फिर बताती हूँ कैसे स्वाद से खाती है। खाना खाने बैठी तो खुद भी बैठ गई। गीता जी अपनी थाली रखने जा ही रही थी कि रंजना बहू बोली, माँ जी पेंशन कब दे रही हैं? महीने का राशन भरना है। हाँ अभी बाबूजी लाए नहीं है, दूंगी तो तुम्हें ही, इतनी जल्दी भी क्या है। अच्छा एक काम करो, शाम में सुमन से कहो पालक पनीर और वेजिटेबल पुलाव बना ले। जी माँ जी, आप जैसा ठीक समझे। ऐसे ही करते करते पाँच दिन निकल गए। पेंशन ना मिलने पर रंजना बौखलाने लगी। शाम में खाना खाने के बाद सबके सामने बोली, माँ जी पेंशन दे दीजिए, यूं बिना पैसे के हमसे रसोई नहीं चलती। फिर आज तो ग्यारह सौ का सिलेंडर भी आया है, अगर आपने पैसे नहीं दिए तो कल से मैं खाना भी नहीं बनाऊंगी, ये मेरा फैसला है। ये सुन सुरेश जी और गीता जी ने अपने बेटों की तरफ देखा तो वे सिर झुकाए बैठे थे। वे बोली, बेटा खाने को तो तुम अभी भी नहीं देती, मत भूलो बुढ़ापा तुम्हारा भी आएगा। ऐसा तो नहीं है कि तुम जैसी अभी हो वैसी की वैसी ही बनी रहोगी। और तो और कल को तुम्हारी बहू भी आएगी, किसी से नहीं तो भगवान से डरो। बोल अपने कमरे में चली गई। सुरेश जी को बात समझते देर न लगी कि गीता जी को क्या हुआ है और वे रोज करती क्या है, उन्हें पता नहीं था। उन्हें तो थोड़ा बहुत खाने को मिल रहा है, लेकिन उनकी पत्नी को खाना भी नसीब नहीं हो रहा था। साथ ही जो हो रहा है उसमें बेटे का पूरा समर्थन है। अगले दिन अपने कमरे के पास वाले स्टोर रूम को काम वाली रूपा की मदद से रसोई का रूप दे चुकी थी। नाश्ते के बाद तीनों चाय पी रहे थे।
ये देख रंजना सुमन दोनों एक साथ, ये सब क्या लगा रखा है हमारे घर में आपने? रसोई अलग कर ली, लोग क्या कहेंगे? कुछ तो सोचा होता। लोग कहते हैं तो कहने दो बहू, मैंने सब सोच लिया है। अब से हमारा खाना रूपा बनाएगी, तुम लोगों को फिक्र करने की जरूरत नहीं है। इसीलिए पेंशन अब तुम्हें देने से कोई फायदा नहीं, क्योंकि हम अपने खर्चे खुद ही उठाएंगे। और अब से अजय विजय तुम दोनों इस घर का किराया दिया करोगे। शायद तुम भूल गए, अभी भी ये घर तुम्हारे पिताजी के नाम पर है और अगर किराया नहीं देना है तो आज ही मकान खाली कर दो, किसी और को कमरे पर किराया देकर किराया वसूल लेंगे, साथ में इज्जत भी। चारों हक्के बक्के से खड़े थे, उन्हें अंदाजा नहीं था कि सीधी साधी माँ का ऐसा विकराल रूप देखने को भी मिलेगा। बदतमीजी दुर्व्यवहार करने की वजह से घर हाथ से पेंशन भी गई और ज्यादा किसी ने बोला तो सिर से छत भी चली जाएगी। पर अब पछताए होत क्या, जब चिड़िया चुभ गई खेत। तो दोस्तों, आशा करती हूँ ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। और इस कहानी पे आप लोगों की क्या राय है comment करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।